नमस्कार दोस्तों, हम j.krishnamurti की book first and last freedom का hindi अनुवाद प्रथम और अंतिम मुक्ति पढ़ रहे थे, जिसके आज हम प्रश्न उत्तर के भाग में से पंद्रहवें प्रश्न को पढ़ेंगे, जो कि है आलोचना के ऊपर। आलोचना यानी क्रिटिसिज्म। krishnamurti से किसी ने पूछा कि संबंधों में आलोचना का क्या स्थान है, विनाशकारी और रचनात्मक आलोचना में क्या अंतर है। krishnamurti, पहली बात तो यह है कि हम आलोचना करते क्यों हैं? समझने के लिए ऐसा करते हैं या यह केवल अवगुण निकालने की, चिढ़ निकालने की प्रक्रिया है? आपकी आलोचना करने से क्या मैं आपको समझ पाऊंगा? क्या समझ मूल्यांकन के माध्यम से आती है? यदि मैं केवल सतही तौर पर नहीं बल्कि गहराई में आपके साथ अपने रिश्ते के मर्म को समझना चाहता हूँ, तो क्या मैं आपकी आलोचना करने लगता हूँ? या आपके और मेरे बीच के संबंध का मौन अवलोकन करते हुए उसके प्रति मैं सजग रहता हूँ? अपनी सम्मतियों का, आलोचनाओं का, मूल्यांकनों का, तादात्म्यों का या निंदाओं का प्रक्षेपण किए बिना जो घटित हो रहा है उसी का मौन निरीक्षण करते हुए। और यदि मैं आलोचना नहीं करता हूँ तो क्या होता है? यही ना कि हम नींद में चले जाते हैं। इसका तात्पर्य यह नहीं है कि जब हम चिढ़ निकालते हैं तब हम उनिंदे नहीं होते। संभवतः वह एक आदत बन जाती है और हम आदत के द्वारा ही अपने को निद्रामग्न करते रहते हैं। क्या आलोचना के द्वारा पारस्परिक संबंध की कोई गहरी और व्यापक समझ बन पाती है? यहाँ इससे कोई मतलब नहीं कि आलोचना रचनात्मक है या विध्वंसात्मक, विध्वंसात्मक, निश्चित ही यह अप्रासंगिक है। अतः प्रश्न यह है, मन और हृदय की वह कौन सी अवस्था है जो संबंध को समझने के लिए आवश्यक है? समझ की प्रक्रिया क्या है? हम किसी वस्तु को कैसे समझते हैं? आप अपने बच्चे को कैसे समझते हैं? यदि आपकी उसमें रुचि है, आप अवलोकन करते हैं, है ना? आप उसका खेलते समय अवलोकन करते हैं, उसका अलग-अलग मना स्थितियों में अध्ययन करते हैं। आप उसके ऊपर अपनी सम्मति नहीं लादते। आप यह नहीं कहते कि उसको यह या वह होना चाहिए। आप उसका सतर्कता से निरीक्षण करते हैं, करते हैं ना? आप सतर्कतापूर्वक देख रहे होते हैं। आप पूरी सक्रियता से जागरूक होते हैं। तब संभवतः आप अपने बच्चे को समझना आरंभ करते हैं। यदि आप निरंतर आलोचना करते रहें, यदि आप निरंतर अपने खास व्यक्तित्व को, रुझानों को, सम्मतियों को आरोपित करें, निरंतर यह तय करें कि उसे यह करना चाहिए, यह नहीं करना चाहिए और इसी प्रकार की तमाम बातें, तो स्पष्ट है कि आप उस संबंध में अवरोध खड़े कर लेंगे।
दुर्भाग्य से हम में से अधिकतर लोग किसी को अपनी इच्छानुरूप ढालने के लिए, हस्तक्षेप करने के लिए आलोचना करते हैं। किसी भी स्थिति को, जैसे कि पति के साथ, संतान के साथ या और किसी के साथ रिश्ते को मनचाहा आकार देने में आपको बड़ा सुख मिलता है, तुष्टि मिलती है, या इसमें आपको एक प्रकार की सत्ता शक्ति का एहसास होता है। आप स्वामी हैं और ऐसा होने में एक भारी परितोष होता है। निसंदेह इस सारी प्रक्रिया के द्वारा संबंध को नहीं समझा जा सकता। इसमें केवल आरोपण है। आप अपने रुझान, अपनी आकांक्षा, अपनी इच्छा के विशेष सांचे में दूसरे को ढालना चाहते हैं और इस सबसे संबंध को समझने में बाधा पड़ती है पड़ती है ना? अब आत्म आलोचना पर विचार करें। क्या अपने प्रति आलोचक होना, स्वयं अपनी आलोचना करना, अपनी निंदा करना अथवा पक्ष समर्थन करना, क्या इस सबसे स्वयं को समझा जा सकता है? जब मैं अपनी आलोचना करना आरंभ करता हूँ, तब क्या मैं समझ की, अन्वेषण की प्रक्रिया को सीमित नहीं कर देता? क्या अंतर्निरीक्षण, जो कि आत्म आलोचना का ही एक रूप है, स्वयं को अनावृत करता है, उघाड़ता है? स्वयं का यह अनावरण किससे संभव होता है? निरंतर विश्लेषण करते रहना, भयाक्रांत रहना, आलोचना में लगे रहना, निसंदेह इससे अनावरण संभव नहीं है। स्वयं को समझने के लिए स्वयं का अनावरण, उसका जाहिर होना आवश्यक है और यह तभी संभव होता है जब आप स्वयं के प्रति निरंतर जागरूक हों, जिसमें कोई निंदा ना हो, कोई तादात्म्य ना हो। इसमें एक प्रकार की सहजता अनिवार्य है। आप निरंतर विश्लेषण में नहीं लगे रह सकते, ना ही लगातार इसे अनुशासित करने या कोई रूप देने में। यह सहजता समझ के लिए अनिवार्य है। यदि मैं केवल सीमित, नियंत्रित और निंदित करने में लगा रहूँ तो मैं चिंतन और भावना की गति को अवरुद्ध कर देता हूँ। चिंतन और भावना की गति के दौरान ही खोज संभव है, नियंत्रण भर में नहीं। जब हमें यह मालूम पड़ता है तो पता लगाना जरूरी हो जाता है कि इस संदर्भ में क्या किया जाए। जब मैं किसी धारणा के अनुसार, किसी मापदंड के अनुसार, किसी आदर्श के अनुसार कार्य कर, कार्य करता हूँ, तब मैं स्वयं को जबरन किसी ढांचे में ढालने की कोशिश कर रहा होता हूँ। उसमें ना तो स्वयं की कोई समझ होती है और ना उसके पार जाना हो पाता है।
यदि मैं बिना किसी निंदा के, बिना किसी तादात्म्य के, लगाव के स्वयं का निरीक्षण कर सकूँ तो उसके परे जाना संभव होता है। इसलिए अपने आप को किसी आदर्श के अनुकूल बनाने की प्रक्रिया पूर्णतः दोषपूर्ण है। आदर्श अपने ही बनाए हुए देवता हैं और स्वयं प्रक्षेपित किसी प्रतिमा के अनुरूप बन जाना निसंदेह मुक्ति नहीं है। इस प्रकार समझ तभी संभव है जब मन चुपचाप जागरूक है, निरीक्षण कर रहा है। यह दुष्कर है क्योंकि हम सक्रिय होने में, बेचैन होने में, आलोचक बनने में, निंदा में, पक्ष समर्थन में आनंद लेते हैं। यही हमारे व्यक्तित्व की समस्त संरचना है। विचारों, पूर्वाग्रहों, दृष्टिकोणों, अनुभवों, स्मृतियों के आवरण के माध्यम से हम समझने का प्रयत्न करते हैं। क्या इन सब आवरणों से मुक्त होना और प्रत्यक्ष रूप से समझ पाना संभव है? निसंदेह जब कोई समस्या बड़ी तीव्र होती है तो हम उसे प्रत्यक्ष रूप से ही समझ पाते हैं। हम इन सारी पद्धतियों में नहीं पड़ते, उसका सीधा सामना करते हैं। पारस्परिक संबंध की समझ तभी आती है जब आत्म आलोचना की इस प्रक्रिया को समझ लिया जाता है और तब मन मौन होता है। यदि आप मुझे सुन रहे हैं और जो मैं कहना चाहता हूँ उसे बिना बहुत अधिक प्रयत्न किए समझने की कोशिश कर रहे हैं तो हमारे बीच परस्पर गहरी समझ की संभावना है। परंतु यदि आप निरंतर आलोचना कर रहे हैं, अपनी सम्मतियों को या जो आपने पुस्तकों से सीखा है या किसी दूसरे ने आपको जो बताया है उसे निरंतर सामने रख रहे हैं तो आप और मैं संबंधित नहीं हैं, क्योंकि यह पर्दा हमारे बीच में है। यदि हम दोनों ही समस्या के विभिन्न पक्षों को खोजने का प्रयास कर रहे हैं जो उस समस्या में ही निहित है, यदि हम दोनों उसकी तह में जाने के लिए, उसके सत्य का पता लगाने के लिए, वह क्या है इसका पता लगाने के लिए उत्सुक हैं, तो हम संबंधित हैं, जुड़े हुए हैं। तब आपका मन सतर्क किंतु निष्क्रिय रहते हुए यह देख पाने के लिए निरीक्षण कर रहा है कि इसमें सत्य क्या है। अतः आपके मन को असाधारण रूप से फुर्तीला होना होगा। उसको ऐसी किसी भी धारणा या आदर्श, निर्णय अथवा सम्मति से बंधा होने की आवश्यकता नहीं है जिसे आप अपने किन्हीं विशिष्ट अनुभवों से दृढ़ करते रहे हैं। निसंदेह समझ वहीं संभव है जहाँ निश्चेष्ट रूप से सजग मन का तत्पर लचीलापन है। तब उसमें ग्रहण करने की क्षमता होती है, तब वह संवेदनशील होता है। जब मन पक्ष या विपक्ष के विचारों, पूर्वाग्रहों, सम्मतियों से भरा हुआ होता है, वह संवेदनशील नहीं होता।
संबंध को समझने के लिए एक अक्रिय, निसंकल्प सजगता की आवश्यकता है, जो संबंध को नष्ट नहीं करती। इसके उलट वह संबंध को कहीं अधिक जीवंत, कहीं अधिक अर्थपूर्ण बना देती है। तभी उस संबंध में सच्चे स्नेह की संभावना होती है। उसमें एक आत्मीयता, एक निकटता का एहसास होता है, जो भावुकता या संवेदन मात्र नहीं है। यदि हम हर चीज़ से अपने संबंध को इस तरह से लें, इस तरह से संबंधित हो सकें, तो हमारी समस्या आसानी से हल हो पाएगी। संपत्ति की समस्याएँ, स्वामित्व की समस्याएँ, क्योंकि हम वही हैं जिस पर हम स्वामित्व चाहते हैं। धन को पकड़कर रखने वाला स्वयं धन ही होता है। अपनी संपत्ति से, अपने मकान से, अपने फर्नीचर से अपना तादात्म्य करने वाला मनुष्य स्वयं वह संपत्ति, वह मकान, वह फर्नीचर ही है। ऐसा ही धारणाओं और व्यक्तियों के साथ होता है। जब स्वामित्व का भाव होता है तो कोई संबंध संभव नहीं है। हम में से अधिकांश स्वामित्व चाहते हैं, क्योंकि यदि हम परिग्रह ना करें तो हमारे पास कुछ और है ही नहीं। हम रिक्त सीपियों, खाली खोल ही तो हैं। अगर परिग्रह ना करते रहें, अगर अपने जीवन को फर्नीचर से, संगीत से, ज्ञान से, इससे या उससे ना भर भरा रखें, और तब उस खोल में खूब आवाज़ आती है और उसी शोर को हम जीवन कहते हैं और उसी से हम संतुष्ट रहते हैं। जब उसमें व्यवधान पड़ता है, वह छिन्न भिन्न हो जाता है, तब दुख होता है, क्योंकि तब आपको अकस्मात ही यह एहसास होता है कि आप क्या हैं, एक खाली खोल जिसका कोई खास अर्थ नहीं है। संबंध की समस्त अंतर्वस्तु के प्रति जागरूक होना ही कर्म है और उस कर्म के द्वारा ही सच्चे संबंध की संभावना होती है। उसकी गहराई का, उसके महत्व का पता लगाना और यह जान पाना संभव होता है कि प्रेम क्या है। तो दोस्तों, यह प्रश्न यहीं ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। And finally thank you for your valuable time.